हेलो डीएवियंस, मेरा नाम है मनीष और स्वागत है आपका DAV guru के एक और नए सेशन में। आप सब नए क्लासेस में आ चुके हैं नए नए बुक्स के साथ और इस नए सेशन की शुरुआत हम लोग DAV Class 8 के Math से करने वाले हैं। चैप्टर नंबर वन जिसका टाइटल है Squares and Square roots. आज हम लोग इसका वर्कशीट नंबर वन सॉल्व करने वाले हैं। इसके हर एक क्वेश्चन को हम लोग अच्छे से समझ कर सॉल्व करेंगे क्योंकि Class 8 आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए पूरे साल मन लगाकर हर सब्जेक्ट को पढ़िए ताकि आप अपने Class 8 के बोर्ड्स में अच्छा स्कोर कर सकें। ये चैनल हर डीएवियंस के लिए सफिशियंट है। यहाँ पर आपको हर क्लास और हर सब्जेक्ट का वीडियोस मिल जाएगा। आपको बस यूट्यूब पर DAV guru सर्च करके हमारे चैनल पर आ जाना है और उसके बाद आपको प्लेलिस्ट में जाना है। यहाँ पर आपको हर क्लासेस का वीडियोज़ अलग अलग फोल्डर में मिल जाएगा। आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जितने भी नए वीडियोज़ आते हैं उनका भी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर मिलता रहे। इस वर्कशीट के सबसे पहले क्वेश्चन में पूछा गया है which of the following numbers are perfect square. यहाँ पर इतने सारे नंबर्स दिए गए हैं और हमें पहचान के बताना है कि इसमें से परफेक्ट स्क्वायर कौन सा है। सबसे पहले तो हम लोग को ये समझना पड़ेगा कि ये परफेक्ट स्क्वायर आखिर होता क्या है। हम लोग किसी होल नंबर को अगर उसी होल नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं ना तो हमें एक नंबर मिलता है और ये जो नंबर हमें मिला इसी को हम लोग बोलते हैं परफेक्ट स्क्वायर। इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू भी समझ लेते हैं। मान लेते हैं एक नंबर है नाइन और इसको हम लोग मल्टीप्लाई किए नाइन से और यहाँ पर हम लोग को आंसर में मिला एटी वन और ये जो 81 है ना, यही नंबर परफेक्ट स्क्वायर कहलाएगा। अब बात ये आती है कि किसी भी नंबर को हम लोग पहचानेंगे कैसे, तो बहुत सिंपल मेथड है। जो भी नंबर हमें दिया होगा ना उसका हम लोग प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे। आपको पता होगा प्राइम नंबर्स कौन कौन से होते हैं। प्राइम नंबर जो होते हैं, सबसे पहला सबसे छोटा प्राइम नंबर कौन है? सबसे छोटा प्राइम नंबर है टू, उसके बाद आता है थ्री, उसके बाद फाइव, उसके बाद सेवन, उसके बाद इलेवन, उसके बाद थर्टीन। इस तरीके से प्राइम नंबर्स हैं, आपने जूनियर क्लासेस में पढ़े होंगे। जब भी हमें किसी भी नंबर का प्राइम फैक्टराइजेशन निकालना होगा तो हम लोग इन्हीं सारे नंबर से डिवाइड करेंगे और किसी नंबर से नहीं, आपको ध्यान में रखना है। अब हमें 81 को चेक करना है कि क्या ये एक परफेक्ट स्क्वायर है, तो सबसे पहले हमें इसका प्राइम फैक्टराइजेशन निकालना होगा। 81 थ्री से डिवाइड हो जाएगा 27 टाइम्स में, फिर ये थ्री से डिवाइड हो जाएगा नाइन टाइम्स में, फिर ये थ्री से डिवाइड हो जाएगा थ्री टाइम्स में और ये फिर थ्री से डिवाइड हो जाएगा वन टाइम में। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं eighty one can be written as three into three into three into three into one. अब यहाँ पर देखिए प्राइम फैक्टराइजेशन है ना, इसीलिए ये वन हम लोग लास्ट में नहीं लिखेंगे क्योंकि one is neither prime nor composite, आपने पढ़ा होगा। तो हम लोग यहाँ से वन को हटा देते हैं, कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता है। अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पर पेयरिंग करेंगे।
हम लोग को यहाँ पर क्या करना है, पेयरिंग करना है। तो देखिए ये दोनों एक पेयर बना लिया, ये दोनों एक पेयर बना लिया। अगर पेयर बन जाता है, कोई भी नंबर नहीं बचता है लास्ट में, तो हम लोग बोलेंगे कि ये जो नंबर है ना, ये एक परफेक्ट स्क्वायर है। यहाँ पर देखिए ये दोनों पेयर बना लिया, एक कपल बन गया, ये दोनों भी एक कपल बन गया, कोई भी अकेला नहीं बचा, कोई भी सिंगल नहीं बचा। तो हम लोग बोलेंगे 81 जो है वो एक परफेक्ट स्क्वायर है। अब इसी तरह से हम लोग इसमें दिए गए सभी नंबर्स को चेक करेंगे कि कौन-कौन सा परफेक्ट स्क्वायर है और कौन-कौन सा नहीं है। अगर हम लोग 11 को चेक करें तो 11 का सिर्फ 11 ही रहेगा, अकेला है बेचारा, तो परफेक्ट स्क्वायर कैसे होगा। तो इसको हम लोग लिखेंगे it is not a perfect square. उसके बाद 16 का चेक करेंगे हम लोग। यहाँ पर जब इसका प्राइम फैक्टराइजेशन निकलेगा तो two into two into two into two, चार गो दो आएगा। यहाँ पर देखिए पेयर बन जा रहा है तो हम लोग लिख देंगे it is a perfect square. 32 का चेक करेंगे तो बेचारा एक अकेला रह जा रहा है, तो कैसे परफेक्ट स्क्वायर होगा। यहाँ पर इन दोनों का पेयर बना लिया, इन दोनों का पेयर बन गया, तो हम लोग लिखेंगे it is not a perfect square. उसके बाद 36 में भी पेयर बन जा रहा है, टू टू का पेयर बन गया, थ्री थ्री का पेयर बन गया, तो लिखेंगे it is a perfect square. 50 का अगर हम लोग देखें तो बेचारा 2 अकेला रह जा रहा है, फाइव फाइव पेयर बना लिया, तो हम लोग हम लोग लिख देंगे it is not a perfect square. 64 को अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर भी देखिए सब पेयर बन गया, टू टू का पेयर बन गया, फिर टू टू का पेयर बन गया, फिर टू टू का पेयर बन गया, it is a perfect square. 75 का प्राइम फैक्टराइजेशन निकालेंगे तो three into five into five आएगा, यहाँ पर फाइव फाइव का पेयर बन गया, 3 अकेला बच गया, तो लिखेंगे it is not a perfect square. अब चलिए सेकेंड क्वेश्चन को देखिए, ये भी बहुत ईजी है, आसानी से आप समझ जाएंगे। इसमें बोला है which of the following numbers are perfect squares of even numbers. अभी हम क्या बताए थे, अगर हम लोग किसी दो नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं ना तो एक नंबर हमें मिलता है, और ये जो नंबर हमें मिला ना यही परफेक्ट स्क्वायर कहलाता है। तो यहाँ पर बोला गया है कि इन सभी नंबर्स में से कौन ऐसा नंबर है जो कि इवन नंबर का स्क्वायर है। मतलब ये दोनों नंबर जो हमने मल्टीप्लाई किया ना, दोनों इवन होना चाहिए। तो आप ध्यान से देखिए, अगर हम लोग इवन नंबर को उसी से गुना करते हैं तो जो नंबर हमें मिलता है वो भी इवन होता है। जैसे एक और बड़ा एग्जाम्पल से हम लोग देख लेते हैं, ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व करके देख लेते हैं तो वन फोर्टी फोर आता है। मतलब जब भी हम लोग दो इवन नंबर्स को आपस में गुना करते हैं ना तो हमें इवन नंबर ही मिलता है। इसीलिए हम लोग बोल सकते हैं कि squares of even numbers are always even. मतलब अगर हम लोग किसी इवन नंबर का स्क्वायर कर देना, अगर कोई भी इवन नंबर हमारे पास है उसका स्क्वायर हम लोग कर दें तो हमें एक इवन नंबर ही मिलेगा। यहाँ पर आपको एग्जाम्पल भी दो गो करके बताएं, आप किसी भी इवन नंबर को पकड़ लीजिए, उसका स्क्वायर कीजिए, आपको इवन नंबर ही मिलेगा। अब आप आसानी से बता सकते हैं कि कौन सा नंबर यहाँ पर जो गिवन है इवन नंबर का स्क्वायर होगा, जो खुद इवन होगा वही इवन का स्क्वायर होगा। तो यहाँ पर देखिए इवन नहीं है, मतलब ये इवन का स्क्वायर नहीं है।
ये भी इवन नहीं है, इवन का स्क्वायर नहीं है, ये इवन है तो हो सकता है ये इवन का स्क्वायर हो। और यहाँ पर जो है जितना भी नंबर्स दिया गया है ना सभी किसी न किसी का स्क्वायर है, ये तो फैक्ट है। तो ये जो है इवन का स्क्वायर है, ये ऑड है, इसको छोड़ दीजिए, ये इवन का स्क्वायर है, मतलब दो नंबर मिला हम लोग को जो कि इवन का स्क्वायर है, तो हम लोग लिख देंगे 784 and 576 are perfect square, ये दोनों परफेक्ट स्क्वायर है ऑफ इवन नंबर्स, मतलब किसी इवन नंबर का ही स्क्वायर है, because square of even numbers, क्योंकि इवन नंबर का जो स्क्वायर होता है आर ऑलवेज इवन, वो हमेशा इवन ही होता है। अब चलिए तीसरे क्वेश्चन पे आते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। इसमें बोला गया है which of the following numbers are perfect square, इसमें से कौन सा नंबर है जो कि परफेक्ट स्क्वायर है। तो अभी हम क्वेश्चन नंबर वन में आपको बताए थे कि अगर हमें चेक करना है कि कोई नंबर परफेक्ट स्क्वायर है या नहीं, तो हमें उसका प्राइम फैक्टराइजेशन निकालना होता है। प्राइम फैक्टराइजेशन कुछ इस तरीके से निकलता है, फिर उसको हम लोग मल्टीप्लाई के फॉर्म में लिखते हैं, कुछ इस तरीके से मल्टीप्लाई के फॉर्म में लिखते हैं, और उसके बाद हम लोग देखते हैं कि क्या पेयर बन रहा है या नहीं। अगर कोई अकेला बच गया तो हम लोग बोलते हैं कि ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। अगर पेयर बना लिया, ये अकेला सिंगल जो है वो नहीं बचा, तो हम लोग बोलेंगे it is a perfect square. लेकिन यहाँ पर दिक्कत ये है कि ये जो नंबर हमें गिवन है ना, बहुत बड़ा नंबर है। इसका अगर हम लोग प्राइम फैक्टराइजेशन निकालने लगे ना, तो एक तो समय हमें बहुत ज़्यादा देना पड़ेगा, ऊपर से पेज भी भर जाएगा एक ही क्वेश्चन में। तो इसके लिए एक ट्रिक है, सिंपल ट्रिक है, ध्यान से समझिएगा। हमें जो भी नंबर दिया गया है ना चेक करने के लिए कि क्या ये परफेक्ट स्क्वायर है या नहीं है, सिंपली हम लोग देखेंगे कि उसके लास्ट में जीरो है या नहीं। अगर लास्ट में जीरो जीरो हमें दिख रहा है तो बहुत आसान हमारे लिए हो जाएगा। तो ध्यान से समझिए इसका रूल क्या है। अगर नंबर के एंड में इवन नंबर ऑफ जीरोज हैं तो वो नंबर परफेक्ट स्क्वायर होगा, और अगर नंबर के एंड में ओड नंबर ऑफ जीरोज हैं तो वो नंबर परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा। सिंपल सी बात है। जैसे देखिए हंड्रेड, हंड्रेड दस का स्क्वायर होता है, टेन का स्क्वायर होता है, तो यहाँ पर टेन हंड्रेड जो है ये एक परफेक्ट स्क्वायर है। लेकिन ये जो है two zero five triple zero ये किसी का स्क्वायर नहीं होता है, किसी भी होल नंबर का स्क्वायर नहीं होता है। यहाँ पर तीन जीरो है, स्क्वायर रूट निकालने हम लोग आगे सीखेंगे। आप इसका स्क्वायर रूट निकालिएगा ना तो पॉइंट में आएगा, कोई भी होल नंबर नहीं आएगा। तो हम लोग इसके जीरो को देखकर ही पहचान सकते हैं। इसके एंड में देखिए चार जीरो है तो ये एक परफेक्ट स्क्वायर होगा। इसके एंड में पाँच जीरो है, ऑड नंबर ऑफ जीरोज हैं, इसलिए ये एक परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा। सिंपल सी बात है। तो आंसर में हम लोग क्या लिखेंगे, hundred and this much are perfect squares because they are ending with even number of zeros, क्योंकि इसके एंड में क्या है, इवन नंबर ऑफ जीरोज हैं। और इसके लिए हम लोग क्या लिख देंगे, this and this are not perfect square, ये दोनों परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, they are ending with odd number of zeros, क्योंकि ये ओड नंबर ऑफ जीरोज के साथ एंड हो रहे हैं। यहाँ पर थ्री जीरोज हैं और यहाँ पर फाइव जीरोज हैं। चौथे नंबर में हम लोग एक नया कॉन्सेप्ट सीखेंगे। इसमें हमें चार नंबर्स दिए गए हैं और हमें पहचानना है कि इसमें से परफेक्ट स्क्वायर कौन सा है। लेकिन यहाँ पर हम लोग सिर्फ इस नंबर की यूनिट डिजिट को देखकर ही पहचान लेंगे। इसका वंस प्लेस पर जो नंबर है ना उसी को देखकर पहचान लेंगे कि क्या ये किसी नंबर का परफेक्ट स्क्वायर हो सकता है या नहीं, ये हम लोग को पता चल जाएगा। अब देखिए इसके लिए एक थ्योरी है, एक फैक्ट है जो कि आपको याद रखना है। The numbers ending with two, three, seven, eight, ये चार नंबर जो है आर नॉट परफेक्ट स्क्वायर. ये कभी भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं होता है। मतलब किसी भी नंबर का आप स्क्वायर कर लेना, कोई भी नंबर को पकड़कर आप उसका स्क्वायर कर दीजिए, जो आंसर आपको मिलेगा ना उसके एंड में कभी भी ये चारों नहीं होगा, इतना आपको याद रखना है। उसके एंड में दो या तीन या सात या आठ नहीं आएगा। तो यहाँ पर देखिए इसके एंड में ये चारों में से कोई नहीं है, मतलब ये परफेक्ट स्क्वायर हो सकता है। इसके एंड में ये चारों में से टू है यहाँ पर एंड में, तो ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं हो सकता है, हम लोग को निकालने का भी जरूरत नहीं है। इसके एंड में देखिए क्या है, फोर है, इन चारों में से कोई नहीं है, मतलब ये परफेक्ट स्क्वायर हो सकता है किसी का। इसके एंड में देखिए इन चारों में से ये सेवन है, मतलब ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा, मतलब ये दोनों किसी का परफेक्ट स्क्वायर डेफिनेटली नहीं हो सकता है, ये दोनों में भी हो सकता है। अब इसके लिए हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा, बट यहाँ पर हम लोग को सिर्फ यूनिट डिजिट को ऑब्जर्व करके बताना था कि कौन हो सकता है, तो हम लोग यहाँ पर उतना ही करेंगे। हम लोग आंसर में लिख देंगे this much and this much can be perfect square because they are not ending with इतना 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 इतना, बस इतना आंसर में आपको लिख देना है, आपका हंड्रेड परसेंट मार्क्स आएगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव पे आते हैं। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग सकता है लेकिन बहुत आसान है, आपके लिए बहुत सिंपल बना देंगे इसको। देखिए इसको बनाने से पहले हम लोग पहले इसको रीड कर लेते हैं। चलिए, how many non square numbers lie between the following pairs of number, मतलब ये दोनों नंबर के बीच में कितना नॉन स्क्वायर नंबर्स आता है। नहीं समझ में आया कोई दिक्कत नहीं है, एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। मान लेते हैं दो नंबर्स हम लोग को दिया गया है, एक है टू स्क्वायर और एक है थ्री स्क्वायर। इसके बीच में नॉन स्क्वायर नंबर्स कितने होंगे, तो देखिए टू स्क्वायर का मतलब क्या हुआ फोर, और थ्री स्क्वायर का मतलब क्या हुआ नाइन। अब देखिए फोर और नाइन के बीच में कितना नंबर्स है, फोर और नाइन के बीच में अगर हम लोग देखें तो फाइव आता है, सिक्स आता है, सेवन आता है, एट आता है। तो हम लोग को बस यही पूछा गया है कि कितना नंबर्स इनके इनके बीच में है, और ये सब जो नंबर है नॉन स्क्वायर है, ये किसी का स्क्वायर नहीं है, ये भी किसी का स्क्वायर नहीं है, ये भी किसी का स्क्वायर नहीं है, ये भी किसी का स्क्वायर नहीं है। लेकिन फोर जो है और नाइन जो है किसी का स्क्वायर है, किसका आपको यहाँ पे दिख रहा है। टू का स्क्वायर करते हैं तो फोर आता है, थ्री का स्क्वायर करते हैं तो नाइन आता है। लेकिन ये दोनों तो छोटा छोटा नंबर्स था ना, इसीलिए हम लोग फटाक से कैलकुलेट करके यहाँ पे गिन के बता दिए कि चार नंबर्स आता है। लेकिन हम लोग को क्वेश्चन में बड़ा बड़ा नंबर्स दिया गया है, जैसे कि हंड्रेड स्क्वायर और हंड्रेड वन का स्क्वायर के बीच में कौन कौन सा नंबर्स आता है जो कि नॉन स्क्वायर है। तो अगर हम लोग हंड्रेड का स्क्वायर करने जाए तो एक बड़ा नंबर हम लोग को मिलेगा, हंड्रेड वन का स्क्वायर करने जाए तो एक बड़ा नंबर मिलेगा। उसके बाद हम लोग उसके बीच देखेंगे कि कौन कौन सा नंबर्स आता है, उसके बाद उसको गिनेंगे लिखेंगे, तो इतना हम लोग को नहीं करना है। उसका एक शॉर्ट ट्रिक है जो कि आपको हम बता देते हैं। इस वाले लाइन को ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर बताया गया है कि कैसे हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं।
There are two n non perfect square numbers between the square of the numbers n and n plus one. अगर हमें दो नंबर्स का स्क्वायर दिया गया है, एक नंबर है एन और एक नंबर है एन प्लस वन। एन और एन प्लस वन कहने का मतलब क्या हुआ, एक नंबर से दूसरा नंबर एक अधिक होगा, मतलब उसके जस्ट बाद वाला नंबर होगा। और स्क्वायर के फॉर्म में अगर हमें इस तरह से दिया दिया गया है और उसके बीच का नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स की संख्या हमें बतानी है, तो सिंपली हम लोग क्या करेंगे, हम लोग टू एन कर देंगे। अब अगर ये समझ में नहीं आया तो एग्जाम्पल से आपको डेफिनेटली समझ में आ जाएगा। मान लीजिए हंड्रेड स्क्वायर और हंड्रेड वन स्क्वायर के बीच में कितना नॉन स्क्वायर नंबर्स आता है वो हमें पता करना है। तो हम लोग सिंपली इसको पहले वाले नंबर को एन मान लेंगे और टू एन हम लोग फाइंड आउट कर लेंगे। हम लोग का यहाँ पे एन इक्वल टू क्या हो जाएगा, एन इक्वल टू हंड्रेड हो जाएगा। तो टू एन इक्वल टू क्या हो जाएगा, टू हंड्रेड हो जाएगा। इसका क्या मतलब हुआ कि हंड्रेड स्क्वायर और हंड्रेड वन स्क्वायर के बीच में दो सौ ऐसा नंबर्स है जो कि किसी भी नंबर का स्क्वायर नहीं है, मतलब वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। यहाँ पर भी हम लोग ये वाला थ्योरी लगाएंगे तो हम लोग का फोर आंसर आएगा। देखिए यहाँ पर एन इक्वल टू क्या हमें पुट करना पड़ेगा, टू, क्योंकि छोटा वाला नंबर जो है, पहला नंबर जो है वो टू है। और हम लोग जब टू एन फाइंड करेंगे, एन इक्वल टू टू हो गया, और टू एन जब फाइंड करेंगे तो टू इंटू टू यानी कि फोर हो गया, मतलब टू स्क्वायर और थ्री स्क्वायर के बीच में चार नंबर्स होगा। और यहाँ पर चार नंबर हमें मिला है जो कि परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। अब आप आसानी से ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले हमें बताना था कि सेवन स्क्वायर और एट स्क्वायर के बीच में कितने नॉन स्क्वायर नंबर्स आएंगे, तो हम लोग सिंपली सेवन को टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। Here n equal to seven, so two n equal to fourteen, fourteen numbers आएंगे। उसी तरह से टेन स्क्वायर और इलेवन स्क्वायर के बीच में कितने नंबर्स आएंगे, ट्वेंटी नंबर्स। फोर्टी स्क्वायर और फोर्टी वन स्क्वायर के बीच में कितने नंबर्स आएंगे, एट्टी नंबर्स, क्योंकि फोर्टी को टू से मल्टीप्लाई करेंगे। इसके बीच में कितने आएंगे, इसके इसके बीच में वन सिक्सटी नंबर्स आएंगे। इसके इसके बीच में कितने नंबर्स आएंगे, टू हंड्रेड टू नंबर्स आएंगे, इसको टू से मल्टीप्लाई करना है। और इसके और इसके बीच में कितने नंबर्स आएंगे, फोर हंड्रेड टेन नंबर्स आएंगे। अब देखिए सभी क्वेश्चन को हम शॉर्ट में सॉल्व कर दिए हैं, बट इतना सॉल्व करने के बाद हर क्वेश्चन के बाद आपको ये लिखना जरूरी है। हम लोग कैसे लिखेंगे, देयर आर, जैसे इसके लिए हम लिख के दिखा देते हैं, देयर आर कितना है, फोर्टीन आया, there are fourteen non perfect square between seven square and eight square. ये हम फर्स्ट वाले क्वेश्चन के लिए स्टेटमेंट लिख दिए हैं, आपको हर क्वेश्चन के लिए ऐसे ही स्टेटमेंट लिखना है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं। इसमें हमें सब्ट्रैक्शन करना है, लेकिन थोड़ा सा ट्विस्ट यहाँ पे है। यहाँ पर बोला गया है हंड्रेड स्क्वायर माइनस नाइन्टी नाइन का स्क्वायर क्या होगा, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो इसको तो आप एक तो आसान मेथड से बना सकते हैं, बच्चा वाला मेथड से। हंड्रेड का स्क्वायर कीजिए, नाइन्टी नाइन का स्क्वायर कीजिए और इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर दीजिए और आंसर लिख दीजिए। बट हम लोग बच्चा वाला मेथड से नहीं बनाएंगे क्योंकि हम लोग Class 8 में आ चुके हैं, हम लोग बड़े हो चुके हैं। एक छोटा सा फॉर्मूला है अलजेब्रा का, जिसके बारे में Class 8 में ही हम लोग को आगे पढ़ना है। फॉर्मूला आप जान लीजिए, फॉर्मूला कुछ ऐसा है, A square minus B square अगर कहीं पे हम लोग को दिखे तो उसको हम लोग लिख सकते हैं कुछ इस तरीके से, A plus B into A minus B. अब देखिए ये जो क्वेश्चन हमें गिवन है वो भी उसी रूप में है, उसी फॉर्म में है। यहाँ पर भी एक चीज़ का स्क्वायर माइनस दूसरे चीज़ का स्क्वायर है और ये चीज़ हम लोग को यहाँ पर दिख रहा है। तो इसको हम लोग कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं। हम लोग को दिया गया है क्या, hundred square minus ninety nine का स्क्वायर। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं hundred plus ninety nine into hundred minus ninety nine. अब देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आंसर आएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा, यहाँ लिख देते हैं, इसको सॉल्व करेंगे तो वन नाइन्टी नाइन आएगा और इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, हंड्रेड माइनस नाइन्टी नाइन मतलब वन, मतलब इंटू वन। तो फाइनल आंसर तो हमारा वन नाइन्टी नाइन ही आया। तो अगर हमें कहीं पे ऐसा फॉर्म में क्वेश्चन दिया रहे तो हम लोग को सिंपली क्या करना है, हम लोग सिंपली उस दोनों नंबर को जोड़ देंगे, जिसका जिसका स्क्वायर हम लोग को घटाना है ना, उन्हीं दोनों नंबर को हम लोग जोड़ देंगे। वही चीज़ यहाँ पर बोला गया है, the difference between the squares of two consecutive natural numbers, मतलब दो लगातार नेचुरल नंबर अगर है, उसका स्क्वायर है और उसका डिफरेंस हमें निकालना है, तो वो किसके इक्वल होगा, is equal to their sum, तो वो उन दोनों के सम के इक्वल होगा। मतलब आप आसानी से बता सकते हैं क्या आंसर होगा। यहाँ पर हम लोग को हंड्रेड प्लस नाइन्टी नाइन कर देना है, तो यहाँ पर हम लोग भरेंगे हंड्रेड प्लस नाइन्टी नाइन, यानी कि यहाँ पर हम आंसर आ जाएगा वन नाइन्टी नाइन। यहाँ पर क्या करेंगे, twenty seven plus twenty six, क्योंकि दो कंजिक्यूटिव नंबर्स है, ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी सिक्स, एक के बाद एक आने, एक आने वाला नंबर है, इसीलिए हम लोग इसको ऐड कर सकते हैं डायरेक्टली ऐसा क्वेश्चन में। तो ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सिक्स को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा फिफ्टी थ्री आंसर। यहाँ पर भी दो कंजिक्यूटिव नंबर है तो यहाँ पर भी हम लोग ऐड कर देंगे, ये हो जाएगा five sixty nine plus five sixty eight, यहाँ पर एट नाइन सेवनटीन बचा वन, सिक्स सिक्स ट्वेल्व और वन थर्टीन, फिर बचा वन फाइव फाइव टेन और one eleven, one one three seven इसका आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि ऐसा आप तभी करेंगे जब दो कंजिक्यूटिव नंबर्स हो, जैसे कि यहाँ पर 99 है और 100 है, यहाँ पर 26 है, 27 है, यहाँ पर 568 है, 569 है। अगर यहाँ पर 100 स्क्वायर माइनस 98 का स्क्वायर होता ना तो हम लोग ऐसा नहीं कर सकते थे। यहाँ पर हम लोग को इस वाले फॉर्मूला से बैठा के उसको निकालना होता, थोड़ा सा लेंदी होता, यहाँ पर 2 आ जाता, हाँ, यहाँ पर 100 प्लस 98 मतलब 198 आता, तो 198 को 2 से मल्टीप्लाई करते उसके बाद हम लोग का आंसर आता। अब चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन को देखते हैं, कुछ खास इसमें है नहीं, सिंपली हम लोग को दोनों नंबर्स का अल्टरनेटिव एक्सप्रेशन जो दिया गया है उसका पैटर्न समझना है और उसी के अकॉर्डिंग हमें इन दोनों इन तीनों नंबर्स का भी एक्सप्रेशन लिखना है। तो यहाँ पर ध्यान से समझिए कैसे इसको लिखा गया है। यहाँ पर है वन टू वन, तो यहाँ पर जो बीच वाला नंबर है ना उसको उतनी बार ही लिखा गया है, जैसे बीच में टू है तो इसको दो बार ऊपर लिखा गया और उसका स्क्वायर कर दिया गया, तो हम लोग भी वही करेंगे।
और नीचे जितने भी नंबर्स है उसके डिजिट्स को ऐड कर दिया गया है, one plus two plus one. उसी तरह यहाँ भी देखिए, सबसे बीच में कौन है, तीन है, थ्री है, तो थ्री को थ्री टाइम्स लिखा गया है और उसके ऊपर स्क्वायर। सिंपल हम लोग वही करने वाले हैं और नीचे सभी जो भी नंबर है उसके डिजिट्स को जोड़ दिया गया है, तो हम लोग वही करेंगे। चलिए इसका एक्सप्रेशन लिख लेते हैं। यहाँ पर बीच में फोर है तो फोर टाइम्स हम लोग लिखेंगे, फोर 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 और उस पर स्क्वायर कर देंगे। और नीचे डिवाइड के नीचे क्या लिखना है हमें, सभी नंबर्स जो भी नंबर है उसके सभी डिजिट्स को जोड़ देना है। One plus two plus three plus four plus three plus two plus one, simple था। उसी तरह से इसको भी हम लोग लिख सकते हैं। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर डिवाइड का सिंबल दे देते हैं। ऊपर क्या लिखेंगे, फाइव है तो फाइव को फाइव टाइम्स लिखना होगा, one two three four five, इस पर स्क्वायर और नीचे सभी जो भी नंबर है इसका डिजिट्स को जोड़ देना है, one plus two plus three plus four plus five plus four plus three plus two plus one, simple था। अब इसको आप लिखिए क्योंकि यहाँ पर जगह है नहीं, और कमेंट में लिखकर बताइए कि आपका आंसर मैच किया या नहीं। फाइनली इस चैप्टर के सबसे अंतिम क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर एट पे, जिसमें कि बोला गया है which of the following triplets are Pythagorean. Pythagorean triplets क्या होता है पहले तो हमें ये समझना पड़ेगा, तभी इस क्वेश्चन को हम लोग अच्छे से समझ कर बना पाएंगे। आपने शायद पाइथागोरस थ्योरम के बारे में पढ़ा होगा। पाइथागोरस थ्योरम किस पर अप्लाई होता है आपको पता होगा कि पाइथागोरस थ्योरम जो है ना एक राइट एंगल ट्रायंगल पर अप्लाई होता है, जिसका एक कोण जो है ना, एक एंगल जो है 90 डिग्री हो। अगर हम लोग इस वाले ट्रायंगल का सबसे बड़ा वाला जो साइड है ना उसको ए मान लें, यहाँ पर ए लिख देते हैं, और बाकी का दोनों जो साइड है उसको बी और सी मान लें, तो पाइथागोरस थ्योरम के अनुसार ना सबसे बड़ा जो साइड है उसका स्क्वायर जो है वो इक्वल होगा बाकी के दोनों साइड के स्क्वायर के एडिशन के, स्क्वायर के सम के। मतलब A square will be equal to B square plus C square. बस यही है पाइथागोरस थ्योरम। इस वाले थ्योरम को जो भी तीन नंबर सेटिस्फाई करेंगे उन्हीं तीन नंबर्स को हम लोग पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स बोलेंगे। तो यहाँ पर जैसे कि देखिए थ्री फोर फाइव तीन नंबर्स हैं, सबसे बड़ा नंबर कौन है, फाइव है, तो यहाँ पर हम लोग सबसे बड़ा नंबर की जगह पर फाइव बैठा देते हैं। उसके बाद एक को हम लोग फोर और एक को थ्री लिख सकते हैं, तो फोर कौन हो सकता है, यही हो सकता है, थ्री ये हो सकता है क्योंकि थोड़ा छोटा दिख रहा है। अब हम लोग इसको पाइथागोरस के अनुसार बैठा के देखते हैं। ए का स्क्वायर मतलब क्या होगा, इसका स्क्वायर फाइव का स्क्वायर, तो फाइव का स्क्वायर कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, इक्वल टू होना, इक्वल होना चाहिए बी का, बी का स्क्वायर प्लस सी का स्क्वायर के। तो बी के जगह पे क्या है, बी के जगह पे है थ्री और सी के जगह पे है फोर, तो यहाँ पर थ्री स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर हम लोग को करना पड़ेगा। तो थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा नाइन प्लस फोर का स्क्वायर क्या हो जाएगा सिक्सटीन, अगर हम लोग इन दोनों को जोड़ दें तो 25 आ जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि थ्री फोर फाइव ये जो है ना, तीन तीन को जो दोस्त है, ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। इसके पीछे का कॉन्सेप्ट तो हम लोग समझ लिए, लेकिन एग्जाम में अगर हम लोग को बोला जाएगा ना कि पता लगाइए कि क्या ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट है या नहीं, तो उसके लिए दो मेथड्स है और उन्हीं दोनों मेथड्स में से एक मेथड से हम लोग को एग्जाम में सॉल्व करके दिखाना होगा, जिसमें कि पहला मेथड यहाँ पर बताया गया है। Let the smallest even number be two m, मतलब जो तीन नंबर्स दिए गए हैं ना उसमें कोई ना कोई एक इवन तो होगा ही, और अगर दो इवन भी है तो सबसे छोटे नंबर को हम लोग को लेना है, स्मॉलेस्ट इवन नंबर को हम लोग को लेना है और उसको टू एम मान लेना है। अब चलिए उसको टू एम के बराबर मान लिए और उसमें से फिर एम का वैल्यू हम लोग को फाइंड आउट करना है। एम हम लोग को मिल जाएगा, उसके बाद हमें फिर इसी एम से तीन चीज़ फाइंड करना है। एक हम लोग को टू एम फाइंड करना है, उसके बाद m square minus one find करना है और एक एम स्क्वायर प्लस वन हमें फाइंड करना है। अगर इन तीनों नंबर्स के जगह पर वही तीनों नंबर्स आ गए ना, तो हम लोग बोलेंगे कि हाँ ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। जैसे कि सबसे पहले को हमने यहाँ पर चेक किया है, हमें पता लगाना है कि थ्री फोर फाइव क्या ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट है या नहीं। यहाँ पर हमने ट्रायंगल से चेक किया था, ये पाइथागोरस वाला फॉर्मूला को फॉलो कर रहा था, तो इससे तो हम लोग को पता चल गया कि हाँ ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। लेकिन हम लोग को इस वाले मेथड से पता लगाना है। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे छोटा इवन नंबर इसमें खोजेंगे। कौन है सबसे छोटा इवन? फोर है सबसे छोटा इवन, और इसको टू एम के इक्वल करेंगे। Two m equal to four, तो एम इक्वल टू क्या मिल जाएगा, टू। सिंपल सी बात है। अब m इक्वल टू टू मिल गया हम लोग को। अब हम लोग को क्या करना है, हम लोग को तीन चीज़ फाइंड करना है। एक तो टू एम फाइंड करना है, उसके बाद एम स्क्वायर माइनस वन और एम स्क्वायर प्लस वन। एकदम हल्का मेथड है, ध्यान से समझिएगा। तो टू एम फाइंड करेंगे तो फिर फोर हम लोग को मिलेगा। एम स्क्वायर माइनस वन करेंगे यानी कि टू स्क्वायर माइनस वन तो थ्री मिलेगा, और एम स्क्वायर प्लस वन करेंगे तो टू स्क्वायर प्लस वन यानी कि फाइव मिलेगा। अब देखिए हम लोग को क्या मिला, फोर थ्री फाइव, ये तीनों जो है पाइथागोरियन ट्रिपलेट होगा। और यही तीनों नंबर्स हम लोग को यहाँ पर भी दिख रहा है, उलट पुलट है लेकिन वही तीनों नंबर्स है। थ्री है, थ्री है, फोर है, फोर है, फाइव है, फाइव है। तो हम लोग बोल देंगे सो वी कैन से, यहाँ पर हम भर देते हैं three four five are, three four five are Pythagorean triplet, ऐसे आपको स्टेटमेंट लिख देना है। अब चलिए इसी मेथड से इसको भी हम सॉल्व करके दिखाते हैं। यहाँ पर तो तीनों इवन नंबर ही हम लोग को दिख रहा है, तो हम लोग को कौन लेना है, सबसे छोटा इवन नंबर लेना है, स्मॉलेस्ट इवन नंबर हम लोग को लेना है, और इसको टू एम हम लोग को लेट कर लेना है, मान लेना है। टू एम इक्वल टू सबसे छोटा इवन नंबर कौन है, यहाँ पर टेन है, तो टू एम इक्वल टू टेन हम लोग को मान लेना है। तो एम इक्वल टू क्या आ जाएगा, m will be equal to five, simple सी बात है। अब हम लोग को तीन चीज़ फाइंड आउट करना है। सबसे पहला चीज़ क्या है, सबसे पहला है टू एम बराबर क्या होगा, दूसरा क्या है एम स्क्वायर प्लस वन क्या होगा, और तीसरा क्या है एम स्क्वायर माइनस वन क्या होगा। तीनों का वैल्यू हम लोग को फाइंड आउट करना है। तो टू एम क्या हो जाएगा, अगेन फाइव इंटू टू यानी कि टेन ही हो जाएगा। उसके बाद एम स्क्वायर प्लस वन यानी कि five square plus one, five five जा ट्वेंटी फाइव प्लस वन यानी कि ट्वेंटी सिक्स, और तीसरा क्या है फाइव स्क्वायर माइनस वन यानी कि twenty five minus one equal to twenty four. तो अगेन हमें वही तीनों नंबर्स मिल गया जो कि हम लोग को दिया गया था। ये तीनों पाइथागोरियन ट्रिपलेट है क्योंकि ये रूल को फॉलो कर रहे हैं। जब ये तीनों है तो वही तीनों तो यहाँ पर भी है ना, तो हम लोग लिख देंगे so ten, twenty four, twenty six are also Pythagorean triplet. कोई भी तीन नंबर पाइथागोरियन ट्रिपलेट है या नहीं, ये फाइंड करने का पहला मेथड तो हमने सीख लिया। अब देखिए एग्जाम में अक्सर डायरेक्टली बोला जाता है कि तीन नंबर्स आपको दे दिए गए हैं, आप पता करके बताइए कि ये तीनों पाइथागोरियन ट्रिपलेट है या नहीं। आप मेथड वन से बताइए या मेथड टू से बताइए, ये आप पे डिपेंड करता है। तो आपको हम पर्सनली बोलेंगे कि आप मेथड वन को ही फॉलो कीजिएगा, मेथड टू आप भूल जाएंगे क्योंकि थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। तो यहाँ पर ध्यान से देखिए मेथड टू क्या है। यहाँ पर बोला जा रहा है if A B and C are three numbers, three natural numbers with A as the smallest of them. तीन नंबर तो आपको दिया गया होगा ए बी और सी, और इसमें कोई ना कोई एक नंबर सबसे छोटा होगा ही, उसी को आपको ए मान लेना है, ठीक है। वो इवन है या ऑड है ये आपको उस समय नहीं देखना है, आपको सिर्फ सबसे छोटा नंबर चुन लेना है और उसको ए के इक्वल मान लेना है। चलिए इतना हम लोग कर लिए। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद आपका, आपके लिए दो रास्ता है। अगर ए जो है वो ऑड है तो हम लोग को क्या करना है, sum of other two numbers is a square, बाकी के दो नंबर्स का सम को ए स्क्वायर के इक्वल करना है and their difference is one, और उसके डिफरेंस को वन के इक्वल करना है। उसके बाद दूसरा देखिए यहाँ पर if A is even, जो छोटा नंबर हमने देखा ना, अगर वो इवन है तो क्या करना है, sum of other two numbers is a square by two, तो बाकी दोनों नंबर्स के सम को ए स्क्वायर बाई टू के बराबर रखना है and their difference is two, और उसके डिफरेंस को टू के बराबर रखना है। नहीं समझ में आया कोई दिक्कत नहीं, एग्जाम्पल करेंगे समझ में आ जाएगा। सिक्स सेवन एट, इसको हम लोग को पता करना है कि क्या ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट है या नहीं। तो यहाँ पर आप देखिए सबसे छोटा नंबर कौन है, क्या सिक्स सबसे छोटा है, क्या सेवन सबसे छोटा है या एट सबसे छोटा है। तो साफ साफ दिख रहा है, हम लोग तो बड़े हो चुके हैं कि सिक्स सबसे छोटा है तो हम लोग ए को सिक्स के बराबर मान लेंगे और बाकी दोनों नंबर्स क्या होंगे उसको हम लोग खाली छोड़ देंगे, ठीक है। ये दोनों जगह खाली है, ब्लैंक है, अभी यहाँ पर कोई भी नंबर हम लोग को नहीं लिखना है। ऐसा नहीं कि आप सेवन लिख दीजिए एट लिख दीजिए, गलत हो जाएगा फिर। अब यहाँ पर हम लोग को दो रास्ता दिख रहा है, अगर ए ऑड है तो हम लोग को ये करना है, ए अगर इवन है तो हम लोग को ये करना है। तो ए देखिए यहाँ पर इवन है, इवन है तो हम लोग क्या करना है, sum of other two numbers, मतलब बाकी के दो नंबर्स का सम जो है ना ए स्क्वायर बाई टू के बराबर होगा, तो सिंपली हम लोग कर देंगे। बाकी का दोनों नंबर्स क्या है, बी है और सी है, दोनों का सम जो है क्या होगा, ए स्क्वायर बाई टू के बराबर होगा। ए तो हम लोग को पता है A is equal to six, मतलब सिक्स स्क्वायर बाई टू यानी कि थर्टी सिक्स बाई टू यानी कि एटीन, मतलब एक इक्वेशन हम लोग को मिल गया that is B plus C is equal to eighteen. चलिए ये हम लोग का हो गया। उसके बाद क्या बोला गया है भाई, यहाँ पर देखिए Their difference is two, मतलब इन दोनों का डिफरेंस जो होगा ना वो टू के इक्वल होगा। तो मतलब b minus c will be equal to two. ये हम लोग का दूसरा इक्वेशन मिल गया। It is equation number one, it is equation number two. यहाँ पर वन लिख देते हैं, यहाँ पर टू लिख देते हैं। अब देखिए इक्वेशन को सॉल्व करना तो हम लोग क्लास सेवन में सीख चुके हैं। B plus c equal to eighteen है, b minus c, b minus c equal to two है। इसको हम लोग सॉल्व कर सकते हैं बहुत आसानी से। पहले इक्वेशन को ऊपर लिख देते हैं b plus c is equal to eighteen और दूसरे इक्वेशन को नीचे लिख देते हैं b minus c is equal to two. अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये प्लस सी और माइनस सी कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा क्या, बी बी टू बी बचेगा यहाँ पे। Two b equal to eighteen plus two हो जाएगा twenty, two b equal to twenty यानी कि बी इक्वल टू क्या मिल गया हम लोग को, ट्वेंटी बाई टू यानी कि टेन मिल गया बी इक्वल टू। इसको सॉल्व करने पे बी का वैल्यू मिल गया। अब सी का वैल्यू भी हमें फाइंड करना पड़ेगा, ये तो मिल गया, इसको भी फाइंड हमें करना है। अब यहाँ पर सी का वैल्यू फाइंड करने के लिए हम लोग इस इक्वेशन में भी बी का वैल्यू पुट कर सकते हैं, इसमें भी बी का वैल्यू पुट कर सकते हैं। बी के जगह आप टेन पुट कीजिए, यहाँ पर टेन पुट कीजिए तो सी मिल जाएगा आपको, या यहीं पर टेन पुट कर लीजिए सी मिल जाएगा आपको। चलिए इसी से सॉल्व कर लेते हैं। बी प्लस सी हमारे पास क्या था, it is equal to eighteen था, बी का वैल्यू हम लोग को मिल गया तो टेन पुट कर देते हैं। Ten plus c is equal to eighteen, so c will be equal to eighteen minus ten and c will be equal to eight. यहाँ पर हम लोग को तीनों चीज़ मिल चुका है, बी भी मिल चुका है, सी भी मिल चुका है और ए तो हमने पहले मान ही लिया था। तो बी के जगह क्या मिला, टेन मिला, और सी के जगह क्या मिला, एट मिला। इसका मतलब ये हुआ कि सिक्स, टेन और एट ये तीनों नंबर्स जो है ना वो पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। लेकिन हम लोग को दिया क्या गया था, हम लोग को दिया गया था सिक्स, एट और सेवन। सिक्स एट तो मिल गया, सिक्स मिल गया, एट मिल गया, लेकिन तीसरा नंबर सेवन यहाँ पर दिया गया है, लेकिन तीसरा नंबर टेन होना चाहिए तभी ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट होगा। यहाँ पर टेन नहीं है, इसलिए हम लोग बोलेंगे कि six, seven and eight are not Pythagorean triplet. Simple आसान भाषा में हम लोग को आंसर में लिख देना है। सबसे अंतिम में बचा टू, थ्री और फोर। आपको चेक करना है, ये आपका होमवर्क है, आपको चेक करना है कि क्या ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट है या नहीं। अब तक आपका जो भी फेवरेट मेथड बना, मेथड वन या मेथड टू, आप उसे चेक कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा। तो फाइनली इस नए सेशन में क्लास एट का पहला क्लास हमने कंप्लीट कर लिया। आपको सभी वीडियोस प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, आप कमेंट करके बताइएगा कि आज का क्लास आपको कैसा लगा और नेक्स्ट आपको कौन से चैप्टर का वीडियो चाहिए वो भी आप कमेंट करके बताइएगा। चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को इस चैनल के बारे में बताइए, वीडियो को लाइक कीजिए और इन सब के बदले में हम आपके स्टडीज़ को और भी इजी और इंटरेस्टिंग बनाते रहेंगे। अब तक आपके क्लास के जितने सारे वर्कशीट को मैंने कंप्लीट करवा दिया है उनके वीडियोज़ को देखने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए और इसके बाद वाले वर्कशीट का वीडियो देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।